हेलो दोस्तों, नमस्कार। bindaasmarketofstock में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं latent view share के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसमें जब से ये शेयर आया है तब से इसमें अच्छी खासी गिरावट देखी गई है। मतलब इतनी ज़्यादा भी नहीं है, लेकिन गिरावट ही देखी गई है। सो बहुत से लोग परेशान हैं कि आखिर करना क्या चाहिए, शेयर चल नहीं रहा है, चलेगा भी कि नहीं चलेगा, या कहीं और ज़्यादा नीचा तो नहीं गिरेगा। सो शेयर वीडियो में वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों। आपके साथ कई बार ऐसा हुआ होगा कि आपने किसी शेयर को होल्ड भी किया, तब तक आप उसको होल्ड किए हुए थे, तब तक वो चल नहीं रहा था, और जैसे ही आपने उसको सेल किया, सेल करने के बाद से ही वो शेयर भागना शुरू कर दिया और आप उसको देख करके अपने आप पर गुस्सा हो रहे हो कि जब तक हमने इसको सेल होल्ड किया था, सॉरी, तब तक ये चल नहीं रहा था, और जैसे ही हमने इसको सेल किया उसके बाद ये भागना शुरू कर दिया, अच्छा रिटर्न निकाल कर देता है। ऐसे कई बार हुआ होगा आपके साथ, कई शेयरों में हुआ होगा। सो इसका एक सॉल्यूशन है, मैं आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ बताऊंगा वीडियो के अंत में कि आपको कैसे करना है, क्या नहीं करना है, इसकी भी एक रीज़न है। सो मैं आपको वीडियो को अंत में, वीडियो के अंत में बताऊंगा। सो वीडियो को पूरा देखिएगा और बहुत ही अच्छी न्यूज़ है, सॉरी मतलब बैड न्यूज़ है वैसे देखी जाए तो, लेकिन मैं आपको एक रीजनली बताऊंगा कि वो बैड है या गुड न्यूज़ है, ठीक है। उससे पहले मैं आपको अच्छे से इसके बारे में हम एक बार फिर से एनालिसिस करेंगे कि आ, कंपनी में कोई खराबी तो नहीं है, कंपनी शेयर की गिर क्यों रहा है, ठीक है। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बाद में फिर आपको ध्यान नहीं रहता है। सो लेट्स स्टार्ट दोस्तों। latent view share जैसे कि आपको पता है IT sector की कंपनी है, आ, इसके बारे में कुछ ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। <clears throat> यहाँ पर मैं फिर भी आपको कुछ बताना चाहूँगा। Latent View Analytics and provides analytical service such as data and analytics consulting, business analytics, insighting, advanced predictive analysis, ठीक है। मतलब टोटली ये है कि ये एक IT sector की कंपनी है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा 8,844 करोड़ का इसका मार्केट कैप है और आर ओ सी 26% और आर ओ ई 22% का है। दोस्तों, कभी भी किसी भी कंपनी का आर ओ ई 17% या इससे ज़्यादा होता है तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है, ठीक है। उसका रीज़न ये है कि 16-15% का रिटर्न तो हमारे म्यूचुअल फंड में मिल जाता है, ठीक है। तो अगर हमें उतना ही चाहिए तो फिर हमें अगर कोई कंपनी 15-16% का रिटर्न ही दे रही है फिर तो हम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करके रिटर्न पा सकते हैं। वहाँ पर कोई रिस्क भी नहीं है, इतनी इतनी ज़्यादा रिस्क नहीं है, मतलब रिस्क तो होती है लेकिन इतनी ज़्यादा रिस्क नहीं होती है, तो इतना फिर उससे हमें कोई फ़ायदा होने वाला नहीं। इसलिए 17% से ज़्यादा होना चाहिए किसी भी कंपनी का आर ओ ई।
सो अभी मैं नेक्स्ट बात करूंगा, यहाँ पर मैं आपको कुछ चीज़ दिखाऊंगा। जैसे कि आप देख सकते हो IT sector की कंपनी है तो ये एम्फासिस, टाटा एलेक्सी इसके ये कॉम्पिटिटर हैं, बहुत बड़े कॉम्पिटिटर हैं। और यहाँ पर मैं आपको प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाऊंगा, कंपनी की सेल्स में 23 करोड़ से 306 करोड़ की ग्रोथ हुई है और not net profit में 8 करोड़ से 91 करोड़ की ग्रोथ हुई है। और अर्निंग पर शेयर भी एवरी ईयर ग्रोथ करता जा रहा है, 9 रुपये से 112 रुपये पहुंच गया है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और दिखाऊंगा, रिजर्व की बात करते हैं तो कंपनी का रिजर्व 14 करोड़ से 461 करोड़ पहुंच गया और बोरोइंग कंपनी के पास 96 करोड़ है केवल। सो कि नेगलेक्टेबल है, मतलब कभी भी दे सकता है ये मालिक जो हैं, इसके पास इतना रिजर्व पड़ा हुआ है कि वो कल चाहे तब कल ही दे सकता है इतनी बोरोइंग को, ठीक है। सो यहाँ पर एक चीज़ और अच्छी देखी गई इसमें, यहाँ पर कैश फ्लो आप देखोगे दोस्तों तो कैश फ्लो भी 12 करोड़ से 60 करोड़ पर पहुँच गया है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखते हैं तो प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग घटाई है और एफआईआई वालों ने भी घटाई है और डीआईआई वालों ने भी अपनी होल्डिंग घटा दी है। सो पब्लिक की बात करते हैं तो पब्लिक ने होल्डिंग बढ़ाई है। सो क्या सर हमें ये मतलब दिक्कत होने वाली है इस शेयर में? तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, प्रमोटर्स की थोड़ी सी होल्डिंग घटाई है, अच्छी बात है। एफआईआई और डीआई वाले तो होल्डिंग घटाते बढ़ाते रहते हैं, इनको ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना चाहिए। और मैं आपको बता दूं, कंपनी में कोई खराबी नहीं है अभी भी मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि कंपनी की सेल्स में ग्रोथ है, प्रॉफिट में ग्रोथ है, आरओआई अच्छा है और डेट भी नहीं है कंपनी के पास, कैश फ्लो भी बढ़ा हुआ है, ठीक है, अर्निंग पर शेयर भी बढ़ रहा है। सो मेरे अकॉर्डिंग कंपनी में मुझे कोई खराबी नहीं लगती है। और यहाँ से मैं आपको ले जाना चाहूँगा इस कंपनी के चार्ट पर, जहाँ पर हम देखेंगे कि कंपनी ने अभी तक कोई भी रिटर्न निकाल कर नहीं दिया है, जब से ये कंपनी आई है तब से अब तक तीस छत्तीस परसेंट की इसमें गिरावट देखी गई है। सो क्या करें सर, इसको बेच दें, शेयर चल नहीं रहा है, हम बहुत परेशान हैं। दोस्तों आपको एक मेरे को एक बात बता दो, ये, ये शेयर जो है शेयर मार्केट में 26 नवंबर 2021 को आया था। अभी कितने दिन हुए इसको? कुछ भी नहीं दोस्तों, साल डेढ़ साल कोई टाइम नहीं होता है। वॉरेन बफेट बोलते हैं अगर आप किसी शेयर को 10 साल के लिए होल्ड नहीं कर सकते तो उसको 10 मिनट के लिए भी होल्ड मत करो, अभी बेच दो और निकल जाओ। तुमको अगर आपको तुरंत पैसा चाहिए तो शेयर मार्केट में दोस्तों तुरंत पैसा कहीं नहीं बनता। ये एक बिजनेस का जगह है जहाँ पर लोग सालों तक शेयर को होल्ड करते हैं, ठीक है, और तब उसमें जाके पैसा बनता है। आपको तुरंत पैसा चाहिए तो आप अभी बेच देना, कल ही बेच देना और इसमें मत आना, ये जगह आपके लिए नहीं है। और बात करते हैं कि अब सर हम इसको होल्ड किए हुए चल नहीं रहा है, जब बेच देंगे तब भागने लगेगा, तो क्या करें, बेच दें। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब आप किसी शेयर को बेच देते हो उसके बाद वो भागने लगता है, पता है क्यों?
क्योंकि उस शेयर में कोई कमी नहीं होती है। अभी हमने इसको देखा फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, ठीक है, क्योंकि हमने सब कुछ देखा इसका, कुछ भी मुझे खराबी नहीं लगी है। कंपनी को थोड़ा टाइम दो, शेयर अच्छा रिटर्न निकाल कर देगा। IT sector की कंपनी है और जो काम ये करती है उसमें लीडिंग प्रोवाइडर कंपनी है, ठीक है। सो कंपनी बहुत ही अच्छी है और तीस परसेंट छत्तीस परसेंट का कोई ज़्यादा गिरावट नहीं है। इतना तो अच्छी अच्छी कंपनियों में गिरावट हो जाती है जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं। और मैं आपको बता दूं दो हज़ार इक्कीस सॉरी दो हज़ार बाईस जो ईयर है ना, ये थोड़ी बहुत ही फ्लक्चुएशन वाली ईयर होने वाली है। दो हज़ार इक्कीस में बहुत से लोगों ने पैसा बना लिया था, जैसे भी इन्वेस्ट कर दिया पैसा बन गया सब, मतलब आपकी जो पैसेंस है ना इस साल पता चलने वाला है, इसमें वही टिक पाएंगे जो रियल इन्वेस्टर हैं और बाकी सब निकल जाएंगे। और बाकी इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा यहाँ पर, क्योंकि दोस्तों कंपनी में मुझे कोई खराबी नहीं लगती है। मैं आपको एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा जिसमें आप देख सकते हो यहाँ पे, although there is very strong competition in the data analytics division, overall latent view fundamentally strong company. मानते हैं कि कम, अ, डाटा एनालिटिकल, डाटा एनालिटिकल्स में डिवीजन में बहुत ज़्यादा कंपनी, अ, कंपटीशन है, लेकिन latent view fundamentally strong company है। और it terms of valuation at P ratio सैंतीस, latent view is looking reasonable valued. तो इसकी जो पी रेशियो सैंतीस है जो कि ज़्यादा, ज़्यादा नहीं है इतना। I think that is company can create wealth for its shareholder in the future and it's worth applying for the IPO for long term wealth creation. तो मतलब ये कंपनी जो है लंबे समय में बहुत ही अच्छी वेल्थ क्रिएट करके देगी। बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों, आप क्या सोचते हो क्या करते हो, ठीक है। वहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और दिखाऊंगा, मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर 89% लोग जो हैं इसको बाय का रिकमेंडेशन दे रहे हैं कि बाय कर लो, ठीक है, बाय करने की रिकमेंडेशन दे रहे हैं। बाकी आप अपने रिस्क के अकॉर्डिंग ही इसको होल्ड करें या बेचें, अपने प्लान के अकॉर्डिंग, अपने रिसर्च के अकॉर्डिंग ही शेयर को बेचें या बाय करें, ठीक है। बाकी मेरे अकॉर्डिंग कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है फंडामेंटली। और प्रमोटर्स की बात रही तो प्रमोटर्स तो अच्छी अच्छी कंपनियों में होल्डिंग घटाते हैं। हमें जब भी कोई दिक्कत हो रही हो किसी कंपनी में तो हमें उस कंपनी के बारे में जान लेना चाहिए कि कंपनी करती क्या है, कंपनी के अंदर कोई खराबी है जो कि हमें नहीं लगी, और कंपनी का बिजनेस जो है बहुत ही फ्यूचरिस्टिक बिजनेस है। सो बाकी आप देख लेना, अपने लेवल पर रिसर्च कर लीजिएगा दोस्तों। मेरे अकॉर्डिंग तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, कंपनी को थोड़ा टाइम दो, अच्छा रिटर्न निकाल कर देगी। सो दोस्तों ब्लाइंडली बिलीव किसी पे नहीं करना है, अपने लेवल पर भी रिसर्च कर लीजिएगा, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। चलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए bye and don't forget to subscribe. आपकी एक सब्सक्राइबर का मुझे वेट रहेगा, सो प्लीज़ सब्सक्राइब।